आप सभी का स्वागत है Jyotish Urja में। आज है सोमवार का दिन और भगवान शिव का दिन। भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं अपने उन भक्तों से जो उसकी भक्ति में कोई कमी नहीं छोड़ते। भगवान शिव बहुत भोले हैं और छोटी सी बात से वो बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। परंतु भगवान शिव को अगर आप सच में प्रसन्न करना चाहते हैं तो उनकी कुछ पसंदीदा चीज़ें हैं जो अगर उन्हें चढ़ा दी जाएं तो भगवान शिव की कृपा आप पर होने लगती है। आज हम उन्हीं चीज़ों में से एक चीज़ की बात करने वाले हैं। ये चीज़ें भगवान शिव को अगर अर्पित की जाएं तो वो बहुत प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि हमेशा बनाए रखते हैं। समस्याओं से मुक्ति मिलती है। अगर आपको किसी भी तरह से किसी भी प्रकार की समस्या है, पैसों की समस्या, शादी की समस्या, भय, चिंता, तनाव, किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं जो मैं यहाँ पर आज आपको बताने वाली हूँ। इस उपाय को आप सावन के महीने में करेंगे तो ये और भी लाभदायक होगा। अगर सावन के महीने में नहीं कर सकते हैं तो आप इसे किसी भी सोमवार को करें। इस उपाय को करने से आपके जीवन में मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। अगर आप कोई भी इच्छा करते हैं और साथ में ये उपाय आपने शुरू किया है तो आपकी इच्छाएं धीरे-धीरे पूरी होनी शुरू हो जाएंगी। घर में किसी भी तरह का तनाव है, गृह कलेश है, इसके साथ-साथ दंपत्ति की आपस में बनती नहीं है, सभी तरह की दिक्कतों को ये उपाय दूर कर सकता है। खास तौर पर ये उपाय वो लोग भी कर सकते हैं जिनको धन की समस्या है, धन आता नहीं है या धन में बरकत नहीं है। आपकी कामना है कि आपके पास खूब धन आए परंतु धन के आने के सभी रास्ते आपके लिए बंद हैं, तो आप इस उपाय को बखूबी कर सकते हैं और ये आपको लाभ ही देगा। भगवान शिव की प्रिय वस्तुओं में एक ऐसी वस्तु है जो हम लोग कभी भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि ये वस्तु तंत्र शास्त्र का एक ऐसा हिस्सा है जो बहुत सारे प्रयोग में काम आती है। तंत्र शास्त्र में धतूरे का प्रयोग बहुत अच्छे से किया जाता है। धतूरे से कई ऐसे प्रयोग किए जाते हैं जिससे समस्याओं का अंत हो सके। तो आज यही प्रयोग मैं आपको तंत्र शास्त्र में से बताने वाली हूँ कि आप कैसे धतूरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोमवार के दिन आप किसी भी धतूरे के पौधे के पास चले जाएं और वहाँ से ये फल तोड़ लें। अब आपने इस फल को मंदिर में ले जाना है। सोमवार का दिन है, भगवान शिव का दिन है, तो साथ में आप थोड़ा सा गंगा जल ले जाएं और इसके साथ उसमें कच्चा दूध डाल लें और साथ में धतूरे का एक फल ले जाएं। इसके साथ साथ आपको एक और कार्य करना है, आपने साथ में मिठाई लेकर जानी है जो सफ़ेद रंग की हो। भगवान शिव को सफ़ेद रंग बहुत प्रिय है। आप वहाँ पर बैठ जाएं, मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध अर्पित करें, गंगा जल अर्पित करें और इसके साथ साथ आप धतूरे का फल भी वहाँ पर रखकर थोड़ी देर के लिए ओम नमः शिवाय का पाठ करें। 108 बार आप पढ़ सकते हैं, एक माला कर सकते हैं और उसके बाद आपने उस धतूरे के फल को उठा लेना है और उसे आपने काले कपड़े में बांध लेना है। इसे काले कपड़े में बांध कर आप अपने घर पर वापस ले आएं। मिठाई भी वहाँ पर जो चढ़ाई है आपने, कुछ मिठाई का हिस्सा आप घर ले आएं और घर परिवार में उसको बांट दें और प्रार्थना करें कि भगवान शिव की कृपा आप पर हो और उस धतूरे के फल को आप घर पर लाकर काले कपड़े में जिसे आपने बांधा है, आप अपने घर के मुख्य द्वार पर उसको लटका दें। ऐसा करने से भगवान शिव की कृपा आप पर होने लगेगी। आपने इसे लटका दिया है, अब आपके घर पर किसी तरह की बुरी नज़र नहीं लगेगी, किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा और किसी प्रकार का किसी तरह का कोई टोना टोटका आपके घर के ऊपर असर नहीं करेगा। तो ये इतना प्रभावशाली है, पर आपको इसे लटकाकर छोड़ना नहीं है। आपको ओम नमः शिवाय का पाठ हमेशा करते रहना है। एक दिन में एक माला तो ज़रूर करें। आप लोग इसको अगर करते रहेंगे तो ये अभिमंत्रित रहेगा और आपकी रक्षा हमेशा करता रहेगा। आपके घर में आने वाले धन के रास्ते खुलते रहेंगे। मुख्य दरवाजे पर जब आपने इसको लटका दिया है तो इसके बाद आपने क्या करना है, एक महीने के बाद यानी कि अगले शुक्ल पक्ष में जो भी सोमवार आएगा आप इसे इसी प्रकार से बदल दें। इस धतूरे के फल को आप किसी भी पौधे के नीचे रखाएं या पानी में बहा सकते हैं और नया धतूरे का फल लाकर आप इसी तरह से लटका सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा साधारण सा उपाय है, पर तंत्र शास्त्र में इसका महत्व बहुत बड़ा है। धतूरा भगवान शिव को बहुत प्रिय है और जहाँ धतूरे का फल होता है भगवान शिव की कृपा वहाँ ज़रूर होती है। आप भी ये उपाय आजमा के देखें। अपने जीवन से कष्टों को दूर करने के लिए छोटे-छोटे उपाय अगर आप अपनाते हैं तो आपके जीवन से समस्त कष्टों का नाश होता है और आपके जीवन में शिव कृपा हमेशा बनी रहती है। तो ज़रूर आजमा के देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक अवश्य करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आपका इसे देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।